सर प्रथम मैं आप सभी का दलीब भाई का पंकज लुपता जी सौरब जी हमारे रमेज भाई जो पहले से एक साल पहले कॉंग्रेस छोड़ करके यहां पर आये थे उनों ने कई बार मुझे कहा भी के बागडी जी आप कॉंग्रेस में बहुत संगर्स कर रहे हैं कि आप जैसे वैक्ति की आम आदनी पार्टी को जदूरत है और वहां आप जन्ता के लिए सेवा कर सकते हैं लेकिन फिर भी हम लोग संगर्स करते रहें लोग्डाउं कर समय आया राजेस भाई खड़ें साफ्ताइक बजार के नौट दिल्ली के परदाह में और करोना काल में बजार बंद हुए तो यह लोग बड़े एहरान और प्रेशान थे आत्म अत्या करने के करार पड़ते हैं लोगों ने अंदोलन किया आर्टी जन्ता पार्टी के लोग गुम्राह करते रहें कि दिल्ली सरकार की जिम्मेदानी है और हम कॉंग्रेस के नेतां से कहते रहें कि इन गरिमों का हानन हो रहा हाला कमान को लेकिर वो बड़ी ऐसी रूम की राइनिती करते हैं ऐसे हम दिग्रांगों के लिए उनम जी ने काफी लड़ाई गड़ी सदन के अंदर अपेली पारसदा खड़ी ती दिल्ली के अंदर जो है एंसीडी जबकि दिल्ली सरकार ने अर दिल्ली के अंदर हाई डिटी जो मुख्यमंत्रिया मनीश इशोदिया जी और सभी विधायक जो साधारणपनूं का जो सरकार का दिखता है आसानी से उनको मिल लेना और उनकी बात को सुनना हमने अक्सर ये देखा कि जब कॉंग्रेस का भी शासन था तो शिकायतें जब कमियां होती थी हम लोग करते थे कभी जवाब पराफ्त नहीं होता था कभी फोन पराफ्त नहीं आता था लेकिन हम सब्सेज़ ज्यादा सरकार से इस बात से प्रभावित हैं कि अगर हमने कोई श्कायत करती है और उनकी कारवाई कि इसका क्या को और पर एक आपका काम हो गया और ये हमारे मन में बात आई है हमने देखा है कि ये लोगों की मजबूरी थी कि वो निरेंदर मोदी के खिलाब कॉंग्रेस को लिए कर आते थे क्योंकि दूसरा विकल्प नहीं था जिस जिस देश के अंदर परदेश के अंदर तीसरी पारिटी का उदे हुआ है उस उस सब का हमें बदाई जेना चाहता हूं कि हमने वहां 50 लोगों से पूशा तो 50 में पचास लोगों ने यह का जी बीचे भी बिल्कुल साथ होगी हमने कौन आएगा मुझा जाड़ू आएगी क्योंकि दिल्दी में बहुत कुछ आए तो मैं समस्क्ता हूं कि आने वाले समय मे पूरा देश केजरिवाल जी की नीतियों को आम आद्वी पार्टी की नीतियों को उनके कामों की परसंसा करते वे पूरा देश केजरिवाल जी को परधान मंत्री के रुप में देखना चाहता है और हम सब संगठन में रहका पूरी मेहनत करेंगे जो जिमेदारियां में दी पुनम बागडी जी और इनके सबी साथियों का हादिक स्वागर्त भिनंदन करता हूं इनके साथ अश्वनी बागडी जी जो सदस्से हैं पुनम जी अश्वनी बागडी जी सदस्से दिल्ली प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी राजेश गुपता जी अध्यश साथ आईविक टाउन वेंडिंग कमीटी मुद्धी भाई महासची यूद्ध कॉंग्रेस वार डंबर 21 साबीर अली भाई महासची व्लॉग कॉंग्रेस कमीटी नरेन गर्ग जी अध्यक्ष बीसी ब्लॉग मार्केट अस्यशेशन अरुन कुमार जी अध्यक्ष जहांगिरपूरी एड़ सामिल होने से यह कुनवा न सिर्फ बड़ा होगा बल्कि मजबूत होगा और आने वाले निगम के चुनाओं को जीतने के लिए जो भी प्रयास दिली की जनता और आमार्भी पार्टी संगठन द्वारा किये जा रहे हैं उस प्रयास को मजबूत ही मिलेगी हम सब सामोहिक त सब्सक्राइब करता हूं तो मैं आपके साथ साजय करना चाहूंगा डॉक्टर पुनप्रीट सिंग जी मेरे साथ है और एक तो सिखिजम के उपर इनकी स्कॉलरी होल्ड है और इन्होंने गुरुनानक के संदेश को किस प्रकार से मैनेजमेंट और बिजनस में उप्योग मि तो मैं इनका स्वागत करता हूं ये एक्स वाइस प्रेसिडेंट रहे सिरुमनी अकाली दल में उसके बाद जागो पार्टी बनी जागो पार्टी में इंटरनाशनल प्रेसिडेंट यूथ रही है तो इस प्रकार के बैक्गराउंड के साथी डॉक्टर पुनप्रीट यूथ के वाइस प्रेसिडेंट रहे बीजेपी से हमारे मान्विनगर मंदल से और पुनप्रीजी के साथ भी और कसिस जी के साथ भी काफी संख्या में चैत्र के उन पार्टी के कारकरता गुथ वलंटियस जो डिस्टिक लेवले कारकरता बें सबी जोइन कर रहे हैं तो मै मैं तहे दिल से धन्दवाद करता हूं कि इन साथियों ने इस पार्टी को चुना तौर रहा नाम रहे गया वो पायल गुपतार ही हैं जो कि सोशल एक्टिविस्ट रही बहुत गहरे तक इनका साकेत में होल रहा है आज तरफ तो मैं उनका भी आज के दिन मतलब समाजिक भी लोग भी राजनीतिक लोग भी सब आ रहे हैं इससे बड़ी बार क्या वसिट किन ताइं बहुत बहुत बढ़र सब आज मैंने पार्टी सन्ग जब ये आमाधी पार्टी सरकार में तब से मुझे बता लगा कि में लें तो जब एक नॉर्मल इंसान के अंदर एक पावर आती कि आप मेले से काम करवा सकते हो जो जो काम कर सकते हैं तो उसका जो आपका रोल और इंपैक्ट है आपके उपर बहुत ज्यादा पढ़ता है अबैनन झीडती आपके आपके उनपा पावर झाल झाल जब भेले साज़ एक उ भ्योग